लाइक सब्सक्राइब का बटन दबा लो अगर आपको और ऐसे रिव्यूज देखने हैं तो। मैंने अरविंद अदिगा की बुकर प्राइज विनिंग किताब the white tiger 2010 में पढ़ा था। यह आईना दिखाने वाली काफ़ी मोटी किताब ने मुझे झकझोर दिया था, खासकर इसकी प्रोटैगनिस्ट बलराम का कैरेक्टर आर्क। क्या इसकी मूवी एडेप्टेशन और netflix किताब जितनी अच्छी है? चलिए करते हैं रिव्यू टाइम तो white tiger का, और ऐसे और रिव्यूज के लिए देखते रहिए just the review. तो white tiger है बलराम की कहानी, जिसके ऊपर पूरी कहानी घूमती है। इनफैक्ट वो इस फिल्म में अपनी कहानी नरेट भी कर रहा होता है। इस वजह से ज़रूरी था कि बलराम का कैरेक्टर एक बेहतरीन एक्टर निभाए। इस परफॉर्मेंस से ही फिल्म बनती या बिगड़ती, और Adarsh Gaurav ने स्पॉट ऑन परफॉर्मेंस दिया है इस बलराम। आपको डर भी लगेगा, आप सिंपैथेटिक भी होंगे, वो सारे इमोशन फील करेंगे जो प्रोटैगनिस्ट फील कर रहा है इस टॉप क्लास एक्टर के एक्टिंग ब्रिलियंस की वजह से। बलराम की कहानी शुरू होती है एक छोटे से गांव से और खत्म होती है दिल्ली शहर में। सिनेमाटोग्राफर पॉलेरो कैर्नेरा एक रोविंग आंखों की तरह ग्लोबलाइज्ड इंडिया के दो डिस्टिंक्ट चेहरे दिखाती है। दिल्ली के बड़े बड़े बिल्डिंग जहां प्रिविलेज रहते हैं और छोटे बिना छत के या फिर गंदे कमरे जहां अंडर प्रिविलेज रहते हैं। उसी के साथ साथ एक और इंडिया जहां पूरा परिवार एक छोटे से कमरे में गांव में रहता है और उनको सिखाया जाता है गुलामी करना। रूस्टर सिंड्रोम बलराम कहता है इसे। मुर्गी को मालूम है उसे कटना है, फिर भी शांत रहती है। बलराम भी इसी में से एक था जिसका सबसे बड़ा सपना था जमींदार के बेटे का ड्राइवर बनना और उसके परिवार से दूर भागना, जहां उसकी दादी, जिसे निभाया है ब्रिलियंट कमलेश गिल ने, उसका खून चूस रही है। बलराम का पहला रिवॉल्ट अपनी दादी के खिलाफ उसके किरदार का बदलाव की शुरुआत है। इस फिल्म के द्वारा हमें हमारे देश के कई deficiencies writer director Ram Bairani के इस वेल रिटन स्क्रिप्ट में पॉइंट आउट होता है। कास्ट सिस्टम, इनइक्वालिटी, रेसिज्म, जिसे हमें दर्शाते हैं बलराम के मालिक, जिन्हें वो स्टॉर्क और मंगूस बुलाता है। इन किरदारों को निभा रहे हैं महेश मांजरेकर और विजय मौर्य। दोनों विशियसली ईविल है। ऐसे लोग जिनके बारे में हम इंटरनेट में पढ़ते हैं, ऐसे लोग जो कास्ट डिवाइड को बढ़ावा देते हैं और हमारे देश के असली विलन्स हैं। और फिर एक प्रिविलेज रिलेटेबल लोग जैसे अमेरिकन रिटर्न कपल अशोक और पिंकी, जिन्हें पोर्ट्रे कर रहे हैं Raj Kumar Rao अजीब से एक्शन के साथ, और सटल Priyanka Chopra Jonas का मैनिपुलेशन। राव और आदर्श का रिलेशनशिप एवोल्यूशन है इस सीरीज की असली कहानी। बलराम अशोक को भगवान मानता है शुरुआत में, और फिर धीरे धीरे अशोक के अंदर का शैतान दिख जाता है उसे।
और उसके बाद बलराम का भी शैतान निकल जाता है। मुझे याद है जब मैंने बुक में वो वायलेंट सीन को पढ़ा था, उसने मुझे बहुत डिस्टर्ब किया था। फ़िल्म में भी कुछ ऐसा ही इम्पैक्ट होता है। प्रियंका की पिंकी मैडम एकमात्र इंसान है जो बलराम को इंसान की तरह ट्रीट करती है, क्योंकि वो भी इसी तरह गरीब परिवार से उठकर आई है और सक्सेस अचीव किया है यूएस में। पर ये इन दो किरदारों के डिफरेंट ग्राफ हमें यह दिखाती है कि अमेरिका और इंडिया के डेमोक्रेसी में कितना डिफरेंस है। वहाँ का गरीब बच्चा अगर चाहे तो पढ़ के आगे निकल पाता है। यहाँ तो हम जात पात की बात से आगे निकल ही नहीं पाते। एक और मोमेंट जो बुक में तो अच्छी थी, पर मूवी में झकझोर देगी, वो है वो सीन जो बलराम के किरदार को बदल देता है। सिंपलेटन से चालाक चालाक से डेंजरस बना देता है। इस सीन का इम्पैक्ट का क्रेडिट पूरा जाता है गौरव के कमाल एक्टिंग को। इस सीन में गौरव की आँखें नर्वस से गुस्सा गुस्सा से स्कैरी की तरफ़ चली जाती है। वो सीन है जब उसे ज़बरदस्ती कुछ साइन कराया जाता है। कितना कुछ बोलता है ये हमारी सोसाइटी के बारे में। इसके बाद बलराम का कांस्टेंट डिजेनरेशन जस्टिफाइड लगता है। बलराम कहता है I am just one who is woken up while the rest of you are still sleeping उसे दुनिया की सच्चाई पता चल जाती है इस सीन के बाद। रामन बहरानी का फ़िल्म एडेप्टेशन अच्छा है, पर कई जगह मुझे लगता है ज़्यादा ही ग्रोटेस्क किया गया है चीज़ों को अननेसेसरली पर white tiger एक डिफ़िकल्ट किताब है अडेप्ट करने के लिए। सो बहरानी को क्रेडिट जाता है इसे पूरी ईमानदारी के साथ करने के लिए। मैं दे रहा हूँ the white tiger को थ्री आउट ऑफ़ फाइव सबके लिए नहीं है, पर जिन्होंने बुक पढ़ी है, वो मानेंगे कितना डिफ़िकल्ट था अडॉप्ट करना इसे मूवी के लिए। आप लोग इसे देखिए Adarsh Gaurav के बेहतरीन एक्टिंग के लिए। एक नया सितारा ने जन्म लिया है एक्टिंग की दुनिया में। देखना चाहूँगा इस एक्टर की जर्नी को इन द फ्यूचर ऐसे कुछ और रिव्यूज़ जैसे nail polish WandaVision episode three review डाल दिया है आप लोगों के लिए। ऐसी और चटपटे रिव्यूज़ के लिए देखते रहिए जस्ट Nerdy View.